तो गुड मॉर्णिंग गाइज एक फर्स क्लास से मौसम के साथ वेलकम टू माइ नू ब्लॉग स्टार्ट करते हैं आज की नू ब्लॉग हर हर महादेव जैसे के शाम बच्चे भी स्कूल चले गए हैं दिखाती हूं आप बास उनकी मुड़ गई है और वैदर एक दम फर्स क्लास वाला हो रहा है गर्मी नहीं है फिलाल तो आज मतलब ठंडा ही मौसम है जस्ट बच्चे स्कूल गए हैं अब घर जाके बच्चों के डैडी का टिपने पने उनका ब्रेक्पास्ट अप राड़ी करना है और गाइज आज मेरा शो भी है 7 अक्लॉक इवनिंग तो फिर मुझे वहाँ भी जाना है यह देखे गाइज घर पूरा पहला वा हुआ है बच्चों के वज़े से भावन ओरी रहती है और अभी मैं बर्तन दोने जा रही हूं फटबट से बर्तन दो की जीने विने की जाड़ो निकाल दीती हैं अब कमरे की जाड़ो निकाल की फिर इनका नहादो कर ब्रेक्पास्ट बनाऊंगी सो गाईज अब मैं अपने लिए बना रही हूं दाल का टोस्ट और मैं एक हाँगी प्रेक्पास्ट में सो गाईज अभी मैं रियास करने के लिए जा रही हूं कुछ सॉंग्स हैं उनको रैड़ी करूंगी एंटिया यहां बैठी हुई है टीवी देख रही है फिल्हाल तो और लंच कर लिया रात के डाल चामल थे बस वही गरम करके खाएज आज डिनर में बने आली के पराठे जिसमें हैं धनिया दही की चटनी चाए और पराठे अब यह बडानी बना रही है सो गाइस कल बारिश बहुत तेज थी वो भी आपको दिखाती हूँ देखिएगा कितनी वर्जस वाली बारिश हो रही थी जैपुर में कि अजय है झाल झाल आपको मेरी ब्लॉग पसंदा रही होंगी अगर आपको मेरी ब्लॉग पसंदा दिये तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कियेगा अगर मत जाएएगे कामरिंग चरूर कीजिएगा एंड गाइज मैंने कुछ पुरानी याने हैं जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ पेक्स बिकॉज अभी मेरे मुबाइल में कुछ दिक्कत आ रही है आज इसको सर्विस सेंटर लेके जाओंगी तो छोटी सी व्लॉब बनी है और उसमें कुछ ओल्ड फोटोस हैं वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ तो इंजॉई कीजिएगा चलिए बाई बाई टेक्याइज शाम हर हर महा दिए हावाओं की तरह मुझे छोके तो गुजर रोजाना रोजाना तेरी हातों की तरह मेरे हातों का सफर रोजाना रोजाना तेरी हा को सेका